हलो नमस्ते आदा आप सस्रियकाल केम छो एंड कासा काई दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त नमन गुपता फ्रम कार्स्वान एक्स मिनिस्टर रोड हैदरबाद और दोस्तों मेरे आज की वीडियो में वी आर गूइंग टो शो यू दी अमेजिंग सेल्टॉस एच्टी ए मॉडल जिसे हमने पूरी तरीके से अक्सेसराइज करी है दोस्तों यह वही गाड़ी है जो आपको मेरे पीछे के तरफ दिख रही है बट मैं आपको भी नहीं दिखाने वाला हूँ क्योंकि इसके अंदर जिस तरीके से अप्ग्रेडिशन हो रहे है अभी कंप्लीशन में है काम पूरा इसके अंदर जो एलोइस दले जो फ्रेंट लुक आया है गाड़ी का जो इंटीरियर का काम हुआ है ता सिस्टेम और इस बीन इंस्टॉल्ट ट्रस्ट में इस गोईंग कार जिस तरीके से अफ्रेड हुई है इन जिस्ट अ कपल अब मिने सेकंड मोर और वो देखकर मुझे बताना कि वेदर इस एक्सेसराइशन होने के अब जो गाड़ी पर लुक आ रहा है दोस्तों मतलब मुझे तो मज़ा ही आगया देखकर जिस लुक अधिस कार नाउं हमने इसके अंदर जो जो आइटम दाले है एक थीम फोलो कर आए गाड़ी के अंदर सबसे पहले तो अगर आप देखो गया हमने इसकी सामने की ग्रिल को रिप्लेस करके यह प्रॉपर टाइगर नोस ग्रिल दाली है इसके अलावा इसे हमने इधर यह बोल्ड अन ब्योड फुल हेडलाइट क्रोम दाला है जिस लुक अट इड़ वह आ रहा है इस इस मेट इन कोरिया फ्रेंट्स दालने के बद नो ड़ूट बहुत ही ज्यादा क्लासी और रॉयल फील्स देता है गाड़ी में अपार्ट अपग्रेड करके जनार्क लाइट्स दाले बट अब्यूसी बात है दोस्तों दिन का टाइम में कड़क धूप है तो आपको लाइट ऑन है या ओफ है वो ही पताने चलेगा बट लेट मी टेल यू इसका जो फोकस और त्रो रोड पे रहेगा आपको आगे रोड पूरी चम नहीं तो spread, spot हर चीज यह एक ही बल्ब में आ जाएगा अपार्ट फ्रम देश नीचे के तरफ ने हमने इसे दिया है प्रोपर आइसक्यूब फॉग लांप ओवर यह जो एक्जाक सेम स्नग्ट फिट कपलर तो कपलर फिट हो जाते है यह जो आइसक्यूब फॉग लांप से हमने इसे कोई हेडलाइट में कनेक्शन नहीं दिया है इसका प्रोपर स्विच दिया है अंदर जो अन करते ही आपको दोनों लांप्स अन हो जाएंगे और दे लूप रिली कूल आफ्टर इंस्टालेशन दे बेस पार्ट अब इस आइसक्यूब फॉग लांप सादाट मैं स्टालेशन आउट अपार्ट फॉम दिस हमने इदर यह प्रॉपर एबी इस कॉलिटी का फ्रेंट मंपर दिया है जो प्रॉपर जीडी लेंग स्टाइल में आता है बट वी डिन्ट वन्ट रेड कलर कस्तमर को रेड नहीं चाहिए था तो वी आव गिवन इम दो कॉंबिने सेम रूफेल्स ओवर यह इन फुल एबीस कॉलिटी इन ओरेजिनल किया स्टाइल और पैटर्न दोर वाइजर क्रोम लाइन दिया गया है लोवर विंडो कारनेश यह थर्ड रो तक दाली गई है जैसा सेम टॉपेंड मात है डोर हैंडल क्रोम दिया गया है यह साइट अगर आप इसको देखोगे जो यह दर्वाजा खोलने के बाद भी जिस तरीके से मोल्ड पर आता है आज आपको कोई प्रोड़क्त इस तरीके से नहीं आता है दिस अगें जैन्यून मेड इन कोरिया वन ओफार होटेस सेलिंग प्रोड़क्त हमने इसे साइट रुनिंग ब ब्लेंड करेगा इड़ी शालो मांट फुट्रेस्ट तो मैं जब पार रखेट चड़ूंगा करूंगा इदम कमफर्टेबली पूरा वेट ले लेगा तो इस वेरी कमफर्टेबल वाल गेटिंग इन दकार और अल्सों वाल गेटिंग आउट अपार्ट फ्रम आल दीस तिं भी गुट फ्रिट थास्ट इन दार डारो जो गाडी यह जो जान बाट सक लंट के देखेट अंदर यह जा रहा यह ए आप खाकि नियुक नेक्स लेट ने चार यह जो लॉक्ति पार गाडी का लुकि नेक्स लेट पर बदल तक है आए अजो जो अच्ट something that is bold something that is sporty then this is the best option I would recommend for your car yeah alloys मतलब literally मेरा मन उस पर आ गया है भाई apart from all these upgradations पीछे के तरफ में we have given him this proper spoiler at the top जो proper glossy black finish में है lip spoiler बोलते हैं no clamps no holding no screw fitting nothing छोटे-छोटे items जैसा टेलाइट को chrome aesthetics आड़ करी गई है रिफ्लेक्टर क्रोम आड़ किया गया है और पीछे के स्टाइल में सेम जैसे हमने सामने बंपर दाला है उसी स्टाइल में पीछे एक वेरी स्लिम शालो मांट प्रोटेक्टिव बंपर दाला गया है अपार्ट्रम ओल इस तिंग्ज आप एक्स्टीरियोस में देख रहे हो हमने इदर एक 360 कैमरा भी डाला है जैसे आप देख सकते हो रेर कैमरा यहां पर जो फिटेड है उसी तरीके से साइड मिरस के अंदर यहां पर हमेंने कैमरा बढ़ा है जिसके बारे में हम अंदर के तरफ में बात करेंगे आप पहले यहां से आईए सबसे पहले तो हमने इस गाड़ी के अंदर दिये यह प्रॉपर डाम्पिंग बाई ऑटो फन विच यह तो पॉइंट एम्पिंग मैं इसलिए रिकमेंड करता हूं क्योंकि उससे क्या जो आपके पावरेंडो चैनल मोटर स्विच यह जो रैटलिंग साउंड है वो पूरा सब्सक्राइब करेंगा यह तो दालने के बाद जो मुझे रोड ग्रिप और जो स्टेरिंग और जो एक प्रीमियम फील आ रही है गाड़ी में भाई पैसा वसूल है मतलब मैं आज स्टेरिंग कवर इतने क्वालिडी के देखा हूं बट इसके टक्कार में इसके जैसी अभी तक एक भी नहीं अब यह जो स्टेरिंग कवर आपने देखा ब्लाक अंद सिल्वर में हमने कैसा मार्च करा है तो अब यह सी बात है सीट कवर इसी कलर शेड के होएंगे आईए वहां पर से तो आप देख सकते हो दोस्तों हमने इस गाड़ी के अंदर जो सीट कवर भी दाले है फुल बक्केट फिट में जिस लुक एथ बक्केट शेप लुक के दिस डेप्ट ओवर यह यह प्रॉपर सेंटर में वेंटिलेटेड कवर है तो मैं जब इदार रेस्ट कर रहा हूं यह जो पोर्स है एटल आपको हीट जेनरेट होना पील होना फटना इसमें कोई स्कोप ही नहीं है इसकी अलावत दे डोंट जेनरेट एनी हीट नथिंग अट अल पूरा पूरा अब जाएगा अगर आप देखोगे इसका जितना कार्पेट एरिया है और फुल माट इंग जो आपको आपके कार्पेट एरिया से मल भी जो मेंट इसूस अब आते हैं यह माटिंग दालने के बाद आपको वह भी हड जाएगा एणिधिंग फॉल्स ओनड वाइप इसके ओ है इस गाड़ी के अंदर जो इंस्टाल हुआ है is this amazing music system friends come inside आप देख सकते हो कि हमने इस गाड़ी के अंदर जो system दाला है it is a look-wise regular 10.1 inches head unit but obviously बात है carsonics पर काम हुआ है तो कुछ regular तो हो ही नहीं सकता है so this guys is just not a regular music system which is capacitive touch and all ये है proper high performance head unit which works on a 4 GB RAM and a 64 GB storage friends आज आपको कोई brand के अंदर ये configurations नहीं आते है latest android version 10 है that is the highest version today and system के अंदर ये पूरे high-end features रहेंगे जहां आपका hotspot connect कर सकते हो जहां पर आप system के अंदर ही there is a play store there is movies watching option everything in the system itself apart from this the only thing that makes this system very much special is wireless android and wireless carplay friends मैंने मेरे secondary phone लाना भूल गया इदर सिर्फ एक ही phone है जिसके तुरू अभी वीडियोज वगर आप play हो रहे है तो that is the only reason I won't be able to show you the live demonstration of android auto and carplay but yes अगर आप YouTube के मेरे description पर जाओगे तो I can over there show you properly a link जहां पर आप click करने के बद आपको यह system का पूरे demo बताएगा वो just look at that link and you will get to know what amazing features this system has got to offer you apart from that हमने इदर एक wireless charging pad add कराए जो प्रॉपर मेट फॉर्स सेल टॉस रहेगा प्रॉपर वह शेप में बैड जाएगा no what do you say carton PT nothing at all original provision में बैड जाता है 15 watts का charger है दोस्तों इसमें भी 10 watts का भी आया है but that is not very fast charging it's a regular charging port this is 15 watts so the charging speed is also pretty good in the car apart from all these things ये गाड़ी के अंदर जो एक royal और एक premium look and feel देता है is this amazing ambience light again दिन का time है friends तो it is very difficult for me to just you know show you this ambience light but अगर आप देखोगे the tube kind of a DRL which is passing by on the doors ये जो इदर inner door handles जो bottle holder के पास जो ambience light है and is a floor area के पास भी है it actually stands out but दिन के time पर अगेन आपको कुछ पता ही नहीं चलेगा whether it is on or not but yes if at all you want to see the ambience light again link में description में I'll give you a link आप उसको click करिए आपको proper ambience light का full demonstration बता सकता हूं so these are all the accessories जो हमने इसके interiors exterior सब्सक्राइब करें the list is endless friends we have also given a parcel tray डिक्की मार्ट इस हर्च ट्वीटर और इन अपिलर तो आपको overall जो vocal sound clarity वह भी बहुत ज्यादा enhance हो रही है तो बहुत सारे और छोटे-छोटे चीज़ है जो हमने इस गाड़ी के अंदर आड़ कर रहा है जो गाड़ी के convenience look and feel में अलगी improvement दे देते हैं तो दोस्तों अभी आपने देगा हमने किस तरीके से इस celtos hte को modify क्या है मतलब just look at the car now and how it was earlier I am very sure you must be loving it हमने इस upgrade को name क्या है the bold and beautiful मतलब bold भी है sporty भी है और साथ का साथ beautiful भी है अगर आपको भी पसंद आया हो तो like बटन दबाईए चैनल को subscribe करिए क्योंकि guys the more you guys subscribe उतना ही मुझे motivation मिलेगा हर दिन आप लोग को नए नए accessories लेकिया के बताने के लिए thank you so much friends this is नमन गुपता यह signing off for carsonics minister road Hyderabad thank you so much